दोस्तों, मैं हूं अरविंद चौहान और आज हम लोग डिस्कस करेंगे स्वैब सैंपलिंग और रिंग सैंपलिंग के बारे में। स्वैब सैंपलिंग हमारा कैसे होता है और क्यों होता है। स्वैब सैंपलिंग हमारा प्रीवियस प्रोडक्ट का होता है और क्यूसी को सेंड करते हैं, जो क्यूसी रिपोर्ट बनाती है, उसके बाद हमारा फिर से अगला प्रोडक्ट स्टार्ट करते हैं इन फार्मा इंडस्ट्री में। तो स्वैब सैंपलिंग के लिए हम तो सबसे पहले लेते हैं स्वैब स्टिक। स्वैब स्टिक के बाद हमारा एक लेबल आता है, स्वैब स्टिक पे पूरा डिटेल लेबल बना के उस पर प्रोडक्ट नेम, प्रीवियस और बैच नंबर, एमएफजी, एक्सपायरी पूरा डिटेल बना के उसको चिपका देते हैं। उसके बाद उसमें हम वाटर लेते हैं, टेन एम एल वाटर लेते हैं। टेन एम एल वाटर लेने के बाद फिर हमारा होता है एक टेम्पलेट। टेम्पलेट जो यूज करते हैं हम सैम्पलिंग के लिए यूज करते हैं, टेम्पलेट होती है। और दूसरा हमारा होता है stopper test test tube. Stopper test tube पे हम उसको स्टैंड करते हैं, जिस टाइम हम सैम्पलिंग करते हैं स्वैब स्टिक को हम स्टैंड करते हैं। तो इसको हम सैम्पलिंग करके, और जो हमारा टेम्पलेट होता है वो होता है फाइव इंटू फाइव सेंटीमीटर में होता है। फाइव इंटू फाइव सेंटीमीटर में हम एक तो हॉरिजॉन्टल लेते हैं और एक वर्टिकल लेते हैं। हॉरिजॉन्टल में क्या होता है, ऐसे हम मतलब नीचे की तरफ लेते हैं और वर्टिकल में हमारा ऐसे खड़ा लेते हैं, मतलब ऐसे पट और खड़ा में लेते हैं, दो स्टेप में लेते हैं। और इसको हम सैम्पलिंग करके क्यूसी को सेंड करते हैं, जो कि क्यूसी हमारा टेस्टिंग करती है। टेस्टिंग करने के बाद रिपोर्ट बना के देती है। फिर हमारा अगला प्रोडक्ट चालू होता है इन मैन्युफैक्चरिंग एरिया या पैकिंग एरिया जो भी है। यहाँ तक के लिए धन्यवाद।